ये कहानी बहुत पहले की है जहां एक गरीब चिणिया टुन्टुनी कालू सुन्दरी कवी के खेत में काम करती है फिर एक दिन सुनो टुन्टुनी चिणिया हमारा खेत कापी सालों से बंजर पड़ा है मैं चाहती हूँ कि उस पर तुम नेमगो की खेती करो इस तरह तुमें काम भी मिल जाएगा और हमारे खेत में फसल भी उख जाएगी सुन्दरी कवी की यह बात सुनकर टुन्टुनी चिणिया बहुत खुस हो जाती है क्योंकि उसे अपना घर चलाने के लिए काम की जरुवत थी जी सुन्दरी बहन क्यों नहीं वैसे भी मुझे काम की जरुवत थी पर एक बात है सुन्दरी बहन आप मुझे कितना महन ताना दोगी अगर यह बात अभी तै हो जाती है तो अच्छा रहेगा तुन्टूनी चड्या देने के लिए तो वैसे मेरे पास कुछ भे नहीं है पर हाँ यहाँ अगर नियम्बू की फचल अच्छी होई तो आधी फचल तुम्हारी और आधी फचल मेरी होगी यह बात सुनकर टुन्टूनी चड्या उस काम के लिए हाँ भार देती है फिर वो अपने पती टुन्नू चिड़ा के साथ दिन रात बारिस में काफी मेहनत करकर निम्बू के भीज लगाते हैं ऐसे ही काफी महेने निकल जाते हैं और एक दिन टुन्टुनी चिड़ियां और उसके पती टुन्नू चिड़ा के मेहनत का फल रंग लाती है जिसे देखकर टुन्टुनी चिड़ियां और उसके पती टुन्नु चिड़ां बहुत खुश हो जाते हैं एक दिन कालु का हुआ और अपनी पतनी सुंदरी कवी के साथ खेत पे आता है अपने खेत में नीम्बू लहराता हुआ देखकर वह बहुत खुश हो जाता है सुन्दरी आज से पहले हमारे खेत में कभी भी ऐसी फसल नहीं हुई थी मैंने अपने खेत में पहली बार ऐसी फसल देखी है मेरे पिता जी ने बहुत बार फसल उगाई पर ऐसी फसल तो कभी नहीं हुई टुन्टूनी चुनिया ने बहुत ही मेहनत के साथ काम किया है वह सारा दिन खेत में लगी रहती थी सुन्द्री अब फसल तो तयार हो गई है क्यों नहीं टुन्टूनी चुनिया अगर इस फसल को काटने आये तो हम उसे भगा दे कालो जी चाहती तो मैं भी यहीं हूँ पर ये सब कैसे होगा सुन्दरी मैं ये सब कर लूँगा तुम ये सब मुझे पे छोड़ दो तुम बिल्कुल भी चीनता मत करो मैं सब कर लूँगा वहीं दूसरी तरफ टुम टुनी चुनिया बहुत खुश थी क्योंकि आज फचल काटने का समय आ गया था टुन्दो जी जल्दी चलो आज हमारी फचल की कटाई करनी है उसके बाद हमारा जो हिस्सा मिलेगा उसे बेच कर हम अपने लिए एक बढ़िया सा गोसला बनाएंगे हाँ टुम टुनी मैं दुराते उठा कर चलता हूँ और तु पानी का मटका उठा लो हम बैल गाड़ी के साथ जाएंगे दोनों अपना समान रखकर और बैल गाड़ी के साथ खेत पर आ जाते हैं पती पतने दिन भर काम करते हैं और सारे नीमबू तोड़ने के बाद और वो से भी कठा कर लेते हैं तब ही कालो कवा वहां पर लाठी लेकर आ जाता है कौन हो तुम दोनों और यहां मेरे खेत पर बीने पूछे क्या कर रहे हो तुम दोनों यह आप मजाग कर रही हो कालो भया हमें जानते तो हो हमने ही तो आपके खेत में नेमबू की फजल बॉई है अरे भागो यहां से पता नहीं कहां कहां से मूँ उठा कर यहां आ जाते हैं मैं तुम्हें नहीं जानता सुनो कालो भाया हमने आपके पत्नी के कहने पर ही यह खेत में पसल उगाई थी और आप हमें भगा रहे हो यह तो बहुत गलत बात है ना अच्छा अगर मेरी पतनी कहेगी की तुम कुए में छलांग लगा तो क्या तुम कुए में छलांग लगाओगी बोलो बोलो चुप क्यों हो अरे उसका तो दिमा खराब है जो मुझ से बीना पूछे तुम दोनों को मेरा खेत दे दिया तुनों जी मैंने तो यह सोचा नहीं था अब हम क्या करेंगे हमने तो इस खेत में बहुत महिनत की थी टुन्टूनी तुम चीनता मत करो चलो हम चील राजा के पास चरगर अपना नयाय मांगते हैं यह सुनकर टुन्टोनी चिणियां को कुछ उमीद मिलती है, टुन्टोनी और टुन्नो चिड़ा चील राजा के पास चले जाते हैं, तभी इधर सुन्द्री कभी आ जाती है, अरे वाह कालो जी क्या नाटक किया है आपने और आपने उन्हें भगा दिया कालो जी हम इन निम्बू में से आधा निम्बू बेच कर अपने लिए गहने बनवाऊंगी और अपने लिए साल भर का अनाज भी कठा करूंगी चील राजा को पूरी बात बताते हैं राजा जी आप हमारा नियाय करो हमने कालो कववा और सुन्दरी कववी के खेत में मिहनत करके निम्बू उगाए हैं जब निम्बू बाटने की बारी आई तो उन्होंने वहां से हमें भगा दिया चील राजा यह बात सुनकर कहता है सैनी को जल्दी जाओ और उन दोनों को यहां बुला कर लाओ राजा के सैनी जाकर कालो और सुन्दरी को उन्हें महल में बुला लाते हैं कालो तुन्टोनी चुणिया ने तो हमें अपनी बात बता दिये अब तुम अपनी बात बता असल में मांजरा क्या है राजा जी वह खेत मेरा है और तुन्टोनी चुणिया ने मुझसे भी ना पूछे उस खेत में फसल क्यों उगाई नहीं नहीं राजा जी हमें सुन्दरी कवी ने उस खेत में फसल उगाने को कहा था इसलिए हमने उसमें खेती की थी और उसने महंताना के आधा फसल देने का वादा भी किया था राजा जी यह सरा सर गलत बात है यह मेरी पत्नी सुन्द्री कवी है और इसका दिमाग ठीक नहीं है ये तो पागल है पागल हाँ राजा जी मैंने तो टूंटूनी चुरिया से मज़ा किया था और टूंटूनी चुरिया ने उसे सच समझ लिया अब इसमें मेरा प्यादोस है कालू और सुंद्री कवी की बात सुनकर चील राजा अपने सैनिकों से कहते हैं चील राजा के सैनिक वहाँ जाते हैं और सारे नेमबो की फचल बैल गाड़ी में लोट करके महल में ले आते हैं चील राजआ टूंटूनी चुरिया और सुंद्री कवी को आधा आधा फचल दोनों को बाट देते हैं तुन्टोनी चिणियां राजा के नयाय पर बहुत खुश थी आपका बहुत बहुत धन्यवाद राजा जी आपने बहुत अच्छा नयाय किया वरना हमने तो सारी उमीदे ही छोड़ दी थी टुन्टुनी चिडियां हम ऐसा कैसे होने देते हम यहाँ पक्षियों का इंसाब करने के लिए ही तो बैठे हैं फिर टुन्टुनी चिडियां और टुन्नु चिडा अपनी नीम्बू की फसल बैल गाड़ी में लोट करकर अपने घर ले आते हैं वहाँ कालू और सुंद्री कवी को अपने किये पर बहुत पस्तावा होता है